V-Guard presents कौन जीत रहा है, को पावर्ड बाय सेंसोडाइन एंड विमल। बोलो जुबां केसरी।
लोकसभा चुनाव के परिणाम ने उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को एक तरीके से संजीवनी दे दी है। समाजवादी पार्टी ने भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन कांग्रेस का जो परफॉर्मेंस रहा उससे लोगों को कोई बहुत ज्यादा इत्तेफाक नहीं था, लोगों को ये भरोसा नहीं था कि कांग्रेस का ये नतीजा आएगा। इस पर बातचीत करने के लिए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष Ajay Rai जी हमारे साथ हैं। हालांकि Ajay Rai जी डेढ़ लाख वोटों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से चुनाव हार गए हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने जो सफलता हासिल की है उस पर हम इनसे बातचीत कर रहे हैं। आपको उम्मीद थी सर कि ये रिजल्ट आएगा?
निश्चित तौर से मैंने कल भी आपसे कहा था, उसका कल प्रेस में भी कहा था, उसके पहले भी कहा था कि अप्रत्याशित परिणाम आने जा रहा है। मैंने बार बार आप लोग मुझे कुरेद के पूछते रहे कि नंबर ऑफ सीट्स बताइए। मैंने कहा मैं इन लोगों की तरह फर्जीगिरी नहीं बोलता हूँ, 80 में 80, 10 लाख पार, 400 पार, मैं ये सब बड़ी बात नहीं बोलता हूँ, क्योंकि ये जनता मालिक है, जनता जनार्दन है लोकतंत्र में, वो तय करती है। मैंने कहा अप्रत्याशित सफलता मिलेगी। अब आज देखिए, आज अप्रत्याशित सफलता मिल रही है। और नरेंद्र मोदी खुद जो 10 लाख से जीतने का दावा करते थे, पिछली बार 4 लाख वोट से ज्यादा जीते थे, इस बार एक डेढ़ लाख से जीतने में पसीने छूट गए उनके,
तो,
पसीना छोड़ दिया, पसीना।
तो क्या स्ट्रेटेजी रही? शुरू के दो फेज में तो आप उनसे आगे निकल गए थे, तो क्या स्ट्रेटेजी क्या थी?
देखिए, काशी की जनता, महान जनता ने दिखा दिया कि वो अपने बेटे के साथ खड़ी है, अप-, अपने परिवार के लोगों के साथ खड़ी है, जो सुख दुख का हमारा साथी है। और ये केवल इवेंट मैनेजमेंट वाले लोग हैं, इवेंट मैनेज करते हैं, लोगों को पैसे से खरीदते हैं, पैसा बांटते हैं और मंत्री परिषद का भौकाल दिखाते हैं, राज्यपाल आके प्रचार कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर प्रचार कर रहे हैं गांव-गांव में जाकर, आप सोच सकते हैं। और उसमें तमाम ऐसे हथकंडे अपनाए गए जो मैं आपको मैं बताऊं कि उस तरीके के लोगों को भी ले आके चुनाव में लगाया गया जो पूरी तरीके से समाज के अंदर, वो हम कभी भी समाज के अंदर काम नहीं किया, उन लोगों को भी लाकर लगाकर और उन लोगों का एक, अ, दबाव बनाया गया, मानसिक रूप से उनके ऊपर भी दबाव बनाकर वोट लेने का काम किया।
40 से नीचे BJP आ गई उत्तर प्रदेश में। क्या ये माना जाए कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने जिस तरीके से बेहतर तालमेल से चुनाव लड़ा, ये उसका असर है?
बिल्कुल, इंडिया गठबंधन के हमारे घटक जल-, दल जो भी रहे, Samajwadi party, communist party, AAP party, RLD, वो यहाँ पर सब लोगों ने मिलकर काम किया। विशेष रूप सभी के कार्यकर्ता भाईचारे के साथ काम किए हैं, उसका परिणाम है कि ये ऐसी स्थिति सामने आई है।
और Varanasi में जो चार लाख साठ हज़ार से ऊपर वोट मिला है हम सब लोगों को, वो निश्चित तौर से सबकी मेहनत और सबके परिश्रम का परिणाम। हमारे एक एक कार्यकर्ता दिन रात, हमारे परिवार के लोग, परिवार के बच्चे, सब लोग दिन रात मेहनत करके लोगों ने काम किया, उसी का नतीजा है। एक एक कार्यकर्ता दिन रात काम किया, एक एक साथियों ने काम किया मेहनत करके, दिन को दिन रात को रात नहीं देखा, और उनके सारे धन बल को और उनके सारे बाहुबल को और उनके सभी सत्ता के बल को नतमस्तक कर दिया। जीतने में मोदी जी और मोदी जी के जो भक्त थे, पसीने छोड़ दिया उन लोगों ने।
अब तो हंग असेंबली की स्थिति बन गई है, किसी को बहुमत मिला नहीं। क्या लगता है आपको कि इंडिया गठबंधन सरकार बनाने की स्थिति में है, चूंकि नंबर्स अभी भी BJP के सबसे ज्यादा हैं?
निश्चित तौर से देखिए, BJP के पास कोई भी नंबर होगा या जो भी उनके पास चीज़ें आएंगी, मैं समझता हूँ कि अपने जो उनके साथ के लोग हैं उनको जोड़ कर रख लें। मुझे नहीं लगता कि उनके साथ जो लोग हैं वो भी जुड़ नहीं, उनके साथ रह नहीं पाएंगे, क्योंकि दबाव, आपने ईडी का दबाव बना कर रखा, सीबीआई का दबाव बना के रखा, भय दिखाया, डर दिखाया, और आप ये सभी लोग जानते हैं कि आएंगे तो संविधान बदल देंगे, संविधान बदल देंगे, आरक्षण खत्म कर देंगे। तो जो भी दल इन सब चीज़ों को देख रहे हैं कि संविधान बदल दिया जाएगा, आरक्षण बदल खत्म कर दिया जाएगा, और ऐसे भी खत्म कर दिया है, महंगाई खत्म नहीं कर पा रहे, बेरोजगारी नहीं खत्म कर पा रहे, भ्रष्टाचार दूर नहीं कर पा रहे, और कहीं नियुक्तियां नहीं हो रही, पेपर लीक, पेपर लीक, अग्निवीर आप ले आके खड़ा कर दी, इन सब चीज़ों के खिलाफ है इस देश की जनता का मूड। तो निश्चित वो दल इंडिया गठबंधन के साथ आएंगे और इंडिया गठबंधन की सरकार बनाएंगे।
आखिरी सवाल, इस नतीजे का उत्तर प्रदेश की सियासत पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, आने वाला उत्तर प्रदेश हमारा है। उत्तर प्रदेश निश्चित तौर से कांग्रेस मजबूत हो रही है, इंडिया गठबंधन मजबूत हो रहा है, और हम कांग्रेस पार्टी, आप देखे होंगे बहुत सालों के बाद उत्तर प्रदेश में ऐसा परफॉर्म की है, तो निश्चित तौर से आने वाला समय हमारा है और हम जनता के लिए एक अच्छा संदेश, एक अच्छा कार्य लेकर आएंगे।
तो मतलब है कि समाजवादी पार्टी कांग्रेस का गठबंधन 2027 तक जारी रहेगा?
बिल्कुल, अभी इंडिया गठबंधन हमारा मजबूती के साथ खड़ा है और आगे भी खड़ा रहेगा।
चलिए, तो 2027 तक गठबंधन कायम रहे इसकी कोशिश होगी। लोकसभा चुनाव के जो नतीजे हैं इसका पूरा असर आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश की सियासत पर दिखाई देगा, ये कहना है Ajay Rai जी का। Amit Singh, TV9 UP, Varanasi.
V-Guard presents कौन जीत रहा है, co-powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।